नमस्कार मित्रों, जै मातादी, मातारानी की किर्पा से आप सभी का हम इस चैनल में बहुत बहुत स्वागत करते हैं मत्रों मनुस्य के जीवन में ग्रोहों के बदलने के अनुसार मनुस्य का जीवन, मनुस्य का सुक, मनुस्य का दुख, मनुस्य के साररी कश्टों सथा, मनुस्य के मानसिक और सुक सांति के प्राप्ति ग्रोहों के अनुसार ही होती है ऐसे में भगवान की गिरपा मनुस्य के जीवन में पराप्त कररना बहुत इप अच्छा होता है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसा रहने वाला है आपके लिए आने वाला समय बच्छों, आपके ग्रहों के इस्टितिया कैसी है? आपका समय, दिन्चरिया और आपका स्वास्त कैसा है? धन के इस्टितिया कैसी रहेंगी? बैपार के इस्टितिया कैसी रहेंगी? वैपार, वैविसाय, करियर और लव लाइफ में आपको कौन सी बड़ी सफलता मिलने वाली है भगवान स्रीहरी विश्णुजी की पूजा उपासन किस प्रकार से करके धन दोलत की प्राप्ति कर सकते हैं रुपय फैसे में प्रभुत्री कर सकते हैं और आप अपने सभी दुस्मनों को प्राजित कर सकते हैं धन की देवी माता लग्विजी की पूजा उपासन करके इस प्रकार से उनको प्रसन न करके आप अपने घर धन की देवी माता लग्विजी को बूला सकते हैं मित्रों आपको बताएंगे सारी जानकारी विष्थार से वीडियो को आखरित दीखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवस्य कर लें ताकि रोजाना रासिफल आपको समय से बिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें तुमित्रों ग्रुम के चाल ये इसारा कर रही हैं कि आपके लिए आने वाले समय मिस्रित परणाम दायक रहेगा कई मामलों में आपको सफलता मिलेंगे आपके मेहनत से कारिब सिद्धी के प्राप्ति होंगे आपके सी धार्मिक क्यात्रा पर जाने की बात मना सकते हैं लेकिन आपके जीवन में इस समय पैसो को लेकर जो भी तंगिया चल रही हैं पैसो को लेकर जो भी आपकी अड़चने आ रही हैं उन सभी से आपको चुटकारा मिलने वाला है बगवान स्रीहरी विसमुजी की किरपा से आपको एस्वरी की प्राप्ति होंगी धन के छित्र में आपको सफलता मिलेंगी परिवारवालों का, रिष्टेदारों का और सगे सबंदियों का आपको सहयूग मिलने वाला है मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आप अगर संतान सुख से वंचित हैं बहुत प्रियास करने के बाद भी अगर आपको संतान सुखों की प्राप्ति नहीं हो रही है तो वह अब प्राप्त होने का इसारा दिख रहा है इस समय सूरी के रासी प्रवर्तन होने की बिज़े से आपके कारिशित्र में मान सम्मान की प्राप्ति होंगी घरवाले फ्रिवारवाले और समाधवाले आपके इज़त करने वाले हैं आपके मान शम्मान में इज़त में बुरहुत्री होने वाली हैं दोस्तों के साथ मुलाकात कर सकते हैं पुराने किसी मन मुटाव को तूर कर सकते हैं। पुराने रिष्ञेदारों के साथ दुलाकाद कर सकते हैं। करियर के द्रिश्टी से भी आज का दिन मजबूती के साथ आपका साथ साथ देगा। भागे का साथ उनिकी बज़ा से कारिश्यत्र में बड़ी सफलता की प्राप्ती होंगी, बिजनस करने वालों को भी सफलता मिलेंगी, निजी जीवन में भी आपका इस समय पारिवारित तालमेल बनाने की जरूत रोहेंगी, आप और आपके सही होगी, दोनों आपका पूरा स देने वाले हैं, लेकिन निजी जीवन में आपका तनाव रह सकता है, लेकिन यह समय के साथ दूर होने वाला है, मत्रों, साभधान, आगे की बातें रहस्मरी रहेंगी, जो कि सिर्फ और शिरुव आपको ही जानना, सुनना, और समझना चाहिए, इसलिए आगे की जानकारि को आप पूरे ही गार से सुने चंद्रमा रासी से दूसरे भाव में और आपकी रासी में राहू के उपसिती आज आपका मान सम्मान दिलवाने बाला है और ये आप के लिए तथा आपके प्रिवाद के लिए सुब फलतायक रहेगा आपके मान सम्मन्न में पर्तिष्टा में वर्दी होंगी मित्रों अगर आप बेरोजगार ही वक हैं कई सालों से कई महीनों से कई दिनों से आप रोजगार की तलास कर रहे हैं या फिर आप अपने स्वेंग का रोजगार करने का विचार कर रहे हैं तो मित्रों रोजगार की शित्र में आपके किये गए प्रियास तो सारे के सारे फल आज आपको देनी वाले हैं कारिशित्र में भी आपको अच्छा कासा परिनाम की प्राप्ति होंगी आप किसी जौब या इंटर्व्यू को दिये हैं तो भी आज आज आपको अच्छे परिणामों की फ्राप्ति करवा सकते हैं आपके नौकरे लगवा सकते हैं और कारिश्यत्र में भी आपका मन लगा रहेगा आज आर्थिक तोर पर आपका दिन मजबूत रहेगा घर के जरूरी कामों में हाथ बटाने की कोशत करें कुम्बरासी वालों रुके वे काम भी आज आज आपके पूरे हो सकते हैं जिससे की आपको खुश्या मिलेंगे परिवार के बुद्रुगों के साथ आसरवाद लेकर कारे को करने का पूरा करें आपके सभी रुके पढ़े कारे की पूरे होंगे वत्रों अगर आप आज घर से बाहर जा रहे हैं अगर आप घर से बाहर किसी भी काम को करने के लिए जा रहे हैं तो आज के दिन आप सभी देवी देवताओं को प्रणाम करके और अपने सारे पुरवज़ों को याद करके वो प्रणाम करके घर से बाहर निकलें आपके सारे कारे पूरे होंगे और आरही सारी के सारी बादाएं आपके जीवन में दूर होने भाली आपको सुखलता मिलने बाला है आरत handy तोर पर आज का दिन मजबूती के साथ रहने भाला है आप रुके वे कारे को भी पूरा होता हुआ आज देख सकोगे जिससे कि आपको कुछी की प्राप्ती होंगे प्रिवार के वुद्रुकों के आस्रवाद से कारे पूरे होंगे आज आपका भाग्य है और आपका नसीब दोनों साथ दिन निबाला है इसलिए अगर आप प्रोपर्टी डीलर है और कहीं निवेस करने का प्रणा बना रहे हैं तो आज के दिन आप यह प्लान को पूरा कर सकते हैं और आप कहीं भी निवेस करने से पहले अच्छे से जानकार व्यक्तियों से सलह लेकर ही कारे को करने की कुछिस करें ग्रहों के इसलिएं आपके भागी को बदलेंगी और बिजनस में भी आपको लाव की प्राप्ती होंगी लेकिन बेवज़ा बाद भी बाद में ना पड़ें बेवज़ा नए सत्रू को बनाने की कुछिस न करें बेवज़ा किसी के साथ बगज़ग या वेफजूल की बातों में अपना दिन जाया न करें आज के दिन आप अगर ऐसा करोगे तो बेवज़ा आपके सत्रू पैदा होंगे जिससे कि आपके तिताएं बढ़ेंगी इसलिए आपको साफधान रहने की जुरत होंगी आज आपके माता की स्वास्त में परिवरतन हो सकता है माता पिता के स्वास्त काफी अच्छा रहेगा और लंबे समय से अगर आप किसी विमारी से ग्रसित हैं तो उनसे भी आज आपको चुटकारा मिलने का कोई उपाय दिखेगा और आपके स्वास्त में पहरे से काफी जादा सुधार देखने को मिलेगा आज आपके सेहत काफी अच्छी रहेंगे आज लेकिन ही काम जरूर आपको करना होगा आज आप गो माता को हर अचारा और आप रोटी जरूर खिलाएं आपके सभी विगड़े कारी बनेंगे कारिशत्र में भी आपको खुशी की प्राप्ती होंगी जीवन साती के सहयोग से आप नई फ्रूपटी में निवेस कर सकते हैं आज रासी के स्वामी द्वादस भाव में रहेंगे जिसके कारण खर्शों में तीजी आएगी और मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है लेकिन ग्रहों के सुबस्योग की वज़े से कारण आपका भागे भी आपको सात देने वाला है और पिछले कई दिनों से जो काम रुक रहे थे उन कामों को पूरा कर सकोगे आज आपके प्राक्रम अबड़ोत्री होंगे कोट का चहरी से जुड़े मामलों में आपको सफलता मिलेगी जिससे आपका मन काफि प्रसंद रहेगा मित्रों अगर आप किसी भी काम को लेकर कोट का चहरी में काफी लंबे समय से फसे हुए थे काफी लंबे समय से आप किसी योजना को बना कर कार्य तो कर रहे थे लेकिन आपका किसी कारण से वो योजना सफलना हो रहा था तो उन सभी योजनाव को पूरा कर पाने में आज आपका पिजादा सफल रहोगे कारिशत्र को लेकर भी आपके मन में अलग-अलग प्रसन अलग-अलग सवाल उठते रहेंगे उन सभी कारे को पूरा कर सकोगे जो भी आज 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 आ कारिशित्र में काफी लाव होनी वाला है बैपार व्यवसाय और करियर को लिकर भी आपको बहत्रिन सफलता की प्राप्ती होंगी कारिशित्र में भी आपके लाव प्राप्त होंगे आपके सहयोगी आपका सहयोग करनी वाले हैं और विबिन्य प्रकार की प्रस्तितियों से आ आपको चुटकारा मिलने वाला है। आपको लाव होगा आपके धन की छेतर में, मान समान की छेतर में बढ़ोत्री होगी। प्रत्रों जो लोग औविवाहित हैं। औविवाहितों के लिए भी आज का दिन बेहदिशुब रहेगा। क्योंकि औविवाहितों को विवाह के वह पसेवे सारे कारे भी आज आपके पूरे पोने बाले हैं। मतरों आपको बताना चाहेंगे कि आज आज आप किसी गरीव को दान देने का प्रियास करें। दान देने से आपके सबस्तर प्रिकार के समस्याओं से आपको जुटकारा मिलेगा। और जिससे कि आपका नाम बहुत ही फैलने बाला है, नाम आपका गुंजने बाला है और कारे को लेकर भी आपके सारे समंध्य भी काफ़े प्रसंद्न होंगे मित्रों आज आपको बताना चाहेंगे कि आपके रासी के स्वामी छटे भाव में सनी और वरस्पती के साथ होंगे तथा चंद्रमा एकादस भाव में रहेंगे जिसकी वज़ा से आप कठिन पस्तितियों से भी आसानी से बाहर निकल पाने में सफल होंगे और विरोधियों का पसीना भी आप छुडवाने वाले हैं आप बेहदी ताकत पर बेहदी होंसियार और बेहदी फुर्तिवाद तरीके सिकारे को अंजाम देने वाले हैं आपका दिन बहतर बनें इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमाता दी अवस्ते लिखें आपका दिन सुब हो मंगलकारी हो जैमा विंदू